और इस पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ अस्तदुदीन ओवैसी साहब जो की अध्यक्ष है ये आई-म-ा-ई-म के लाइफ जुड़ रहे है इस वक्त ओवैसी साहब क्या दिक्कत है समझ नहीं आई आई आप मतलब यह जो आक्रमक दिख रहा है नया शेर उससे दिक्कत है या लोग सभा स्पीकर ने अनावरण नहीं किया इस से है या फिर पूजा वहां पर हुई है इस बात पर है ओवैसी साहब तुक्षे मैंने जब बदान मंत्री नए पार्लिमेंट की बिल्डिंग का फॉंडेशन स्टोन डालते हैं उखत पर उन्होंने इनाउग्रेट किया मैंने अपना अब्जेक्शन किया कल जब बदान मंत्री नैशनल एंबलम क्या अनमेल कर रहे है मेरा अब्जेक्शन उसी लाइंग पर है मेरा मानना यह है कि भारत का सम्मीधान में जो बेसिक स्टक्चर है वो सुप्रीम होता है और सुप्रीम होता है और सुप्रीम होता है और सुप्रीम पार्लिमेंट में सबसे सुप्रीम पार्लिमेंट का लोगसवा का स्पीकर है प्रदान मंत्री नहीं है प् theory of separation of powers को कमजोर कर दें या उसके बरसलाब जाकर speaker को अपने पीछे बिठाएं और उस national emblem को आप unveil करें ये पादानमंत्री घलत काम क्या ये constitution launch के खलाफ है हाँ बहुत से जानकार लोग कह रहे हैं कि वो emblem में जो line है उसका original photograph से मुखतलिफ है इंडिपेंडेंट है जुडिशेरी इंडिपेंडेंट है इंडिपेंडेंट है इसमें दिक्कत क्या है इतनी नई संसत भवन का निर्माण हो रहा है उस पर एक भव बना बीजेपी का ये कहना है कि आप लोग विग्नवीर हो गए हैं हिंदु धर में कहा जाता है कि जब पूजा पाठ हो कोई शुब काम हो नई शिरुवात हो तो उसमें विग्न डालने के लिए कुछ लोग आ जाते हैं विग्नवीर हो गया है इस देश का विपक्ष क्या आपको गौरव नहीं हो रा कि इतना बड़ा शोक्चिन वहां पर लगा है नहीं आप मुझे गौरव होता जब लोगसभा के स्पीकर उसका अन्वेल करते हैं पदान मंत्री को समझना चाहिए कि वो पदान मंत्री है यह कोई देश नौध कोरिया या इराथ नहीं है कि दिक्टर रशिप तेले की पार्लेमेंट इंडिपेंडेंट है और रहेगा इंशाल्ला क्यूंकि सम्विधान कहता है थिर्यों बना रहा है मिनिस्ट्री अफ अर्बन डिवेलपमेंट हर्दी पूरी वहाँ पर मौझूद है मुखिया कौन कांसल अफ मिनिस्टर्स का प्रधान मंती नरेंदर मोदी उनके वहाँ पर रहने से क्या प्रॉब्लम है अगर वो पूजा कर रहे हैं अगर वही अनावरन कर रह भूजा फिस लीजा पॉर्ब्लम ऊनाडर टो रहा है अर्बन डिवल्लपमेंट बंगर कहां पर बना रहे हैं पार्लिमंट के अंदर बना रही है और पार्लिमंट का मुखिया यूं अबर इन्दर नहीं बिरला है आप बनाने से आपका एल्पर आप कहेंगे कि हम पैसे देते हैं, Union of India पैसे देता है, तो इसलिए हम पार्लेमेंट अपी मर्दी से चलाएंगे, नहीं कह सकते हैं, पार्लेमेंट सुप्रीम है, पार्लेमेंट का मुखिया ओम बिरला है, और ओम बिरला को चाहिए था बहुत से लोगसभा के स्पीकर को ले रहे हैं, उस नजर से तो आप देखें तो फिर राश्चुपती प्रिसाइट ओवर दे पार्लेमेंट राइट, राश्चुपती, लोगसभा स्पीकर कैसे हो जाएंगे पूरे पार्लेमेंट के सर्थ, मैडम, देखिए, ठीरी ओफ सप्रेशन ऑफ पावर्स में, कि पार्लेमेंट मेंडाफील लिए हैं दू लगसभा की जो ख Іस लिए लौगसभा की आप अंदर हाल गैगे, स्पीकर की चेर पदान मंत्री की चेर से उपर है अब मुझे नहीं मालूं कि पदान मंत्री को बात हज़म होती है नहीं होती है मगर लोगसवा की स्पीकर की चेर सबसे उपर होती है और पदान मंत्री की चेर नीचे होती है और जो परदान मंत्री लोगसवा में बोलते हैं या हर मेंबर बोलता है तो हमको लोगसवा की चेर को देखकर बोलना पड़ता है और रहा सवाल सेंटरल विस्टा के बनाने का हो परदान मंत्री कर ले हमको क्या करने है अलसे मैं बात कर रहा हूँ पार्लिमेंट की जिसका सुप्रीम पार्लिमेंट सुप्रीम है और धेश के पदानमंत्री को उसमें मदाखलत नहीं करनी चाहिए थी पुजा हुई है इस बात से भी प्रॉब्लम में आपको ने मेरा मानना ये है देखिए अगर आप हिस्ट्री के मैडी हिस्ट्री का स्टूडन्ट हो ये जो एम्बलम हमको मिला कहां से मिला ये अशोका दे ग्रेट के जमाने का है और वहां पर उसी मुकाम पर गौतम बुद्धा ने अपना सबसे पहला सर्मन खुद्बा गिया था च चली आप आप ने कर दी अरे वह कोई बहुत मजब के रिलिजिस स्कॉलर को भुला लेती है वो एम्बलम कहां से मिला उस जगा से मिला जहां पर गौतम बुद्धा ने अपने पहला सर्मन खुद्बा दिया था अपनी बात करी थी और एक बात समझे मैडम वो जो जो कि उसको नहीं जानते क्या वो वो बताता है इस बात को के इक्वालिटी जस्टिस करेज कॉन्फिडेंस यह तमाम चीज़े तो संवीधान के प्रियांबल में है ना मैडम हम सब बोल जाए क्या उनको लेकिन जिस सारनात के आप बात करें देखिए सारनात का ही यह बीजेप हो सकता है सर शेर तो शेर की तरह दिखेगा ना अब वसके दाट किनेंगे क्या हूं बऔर दिखे क्या क्या दिखे एक वाला है ये वैसी सापको दिखा चाहिए जो इमेज का डावा कि आ जा रहा है और जो जो आम तौर पर हम सरकारी लेटर हेड्स पर देखते हैं जो प्र आपके दाद बड़े है या पार्लिमेंट के दाद बड़ा है पार्लिमेंट के दाद बड़े है आप दाद नहीं दिखा सकते पार्लिमेंट को बैसे प्रदान मंतरी आप पैसा दे रहे हैं तो संभीधान के तहद आप देते हैं आपको देना चाहिए पार्लिमेंट चलाने के लिए पार्लिमेंट का सेकरेटरेट अलग है यह सरकार बनने के बाद उन्हें तो सेकेर्टरी जनरल भी पार्लिमेंट के एंपल्वाइस पूल से नहीं बन रहा है बाहर से लोग आ रहे ठीक है उस्पीकर साथ ताय करते होंगे मगर पारलिमेंट के दांग बढ़े हैं याद लेकिन तो आप यह कह दीजे कि यह इशू जो उठाय जा रहा है टीम सी की तरफ से और कुछ कॉंग्रेस के नेताओं की तरफ से वो गलत है कहिए मुझे का करना है वो तो मुझे काली देते हैं मैं संवीधान के बेसिक स्ट्चर की बात कर रहा हूं सब्सक्राइब कर रहा है इतना टाइम कैसे प्रदान मंत्र के वो समझ में आ रहा है अभी पार्लिमेंट की बिल्डिंग बनी भी नहीं आप चले जाते हैं अन्वेल करने के लिए प्रदान मंत्री का है मगर क्या पदान मंत्री को नहीं मालूम के माई के महीने में एक और तीस लाट नोप्रिया चले गई अगले इशू पर अब आते हैं सर योगी आदित तिनात मुख्य मंत्री योगी आदित तिनात उत्तर प्रदेश के और मुख्य मंत्री के बयान पर आपने बहुत नाराजगी जाहिर की है उन्होंने कहा है जनसंख्या नियंतरन का कारेकरम सफलता पूर्वक बढ़े लेकिन जानसंख्य की असंतुलन की स्थिती भी पैदा ना होने पाए क्या गलत है वो जो कह रहे है एक चिंता का विशह हर उस देश के लिए जहां जन सक्या अस्तुलन की स्थिती पैदा होती है और धार्मिक जमोग्रफी पर विपरीत असर पड़ता है क्या गलत कह रहे है वो जूट पुख्य मंत्री एक बड़े पड़ देश के ओकर जूट बोलते हैं और इतने अजीम होदे पर बैटकर आप आपको उनको जिबा नहीं देता किस तरह जूट बोलें कि भारत का मुसल्मान मूल निवासी नहीं है बताईए आप मुझे पीस कोड मुसल्मान इस देश के मूल निवासी नहीं है और जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ इस देश में अगर कोई मूल निवासी है तो आदिवासी और डिविडियन है ना योग यह देते ना आते ना सहो दिन हो ऐसी है फिर और दूसरी जूट पुटर पर देश में जो टी पर आफी की कली मिलंग शर्मा ने रिपोर्ट फाइल की देख लीजिया क्या यह जूट है कि भारत के मुसल्मान तीसरे नंबर पर है सबसे ज्यादा कॉंट्रसेक्टिव यूज़ करते हैं जो दो हजार पंदरा में थर्टी सेवन परसंट था वो फॉटी सेवन पॉइंट दिया प्राइवेट मेंबर्स बिल जो बीजेपी के मपी लाई ते कहा था कि जबरन खानून की भारत को जरूरत नहीं है क्या वो भी जूट है दो दिसंबर 2020 सुप्रीन कोर्ट में एफिडेविक डायर के हमोड़ी सरकार ने कि देश को तूचा इनाम के खानून की जरूरत नहीं है क्या वो भी जूट है अरे जो भारत में डिमागरेफिक डिवीडेंट है इनका जो आग्यूमेंट है सर इनका जो आग्यूमेंट है वो मैं आपको समझाती हूँ जब देश की आजादी हुई तो 30 करोड हिंदू थे 3.5 करोड मुसलिम थे जो अनुपात उस वक्त वो अनुपात अब बदल चुका है और जब आप हिंदू पॉपिलेशन वसस मुसलिम पॉपिलेशन आज देखते हैं तो वो अनुपात बदल चुका है वहाँ पर उनकी संख्या बड़ी है इस पर आपका क्या जबाए है जब वो धार्मिक और संतुलन की बात करते हैं तब उत्तर परदेश में मैडम 6% से 7.3% सिवियरली वेस्टेट बच्चे हैं उसके बिना मुसलिम पॉपिलेशन ग्रोथ क्या इंडिया के लिए एक करोर पीछे रागा है हम चीन से अगर हर समुदाय इसी में लड़ाई लग जाएगा इसी में लड़ाई लग जाएगा कि मुसलिम का कह रहे है तो पूरा मामलाई गड़ पड़ हो जाएगा एडूकेट करना पड़ेगा ना तालीम ही उपाए है क्या यह नहीं है अच्छा सुनिए आप आपके सवाल का दो जवाब पहला जवाब पूरे विष्व में भारत के पास जो जो जमोगरिफिक डिवीड 2014 में जूट का आपने अब कह रहे हैं कि दो साल में दस लाग आपिया देंगी इनका सुनिए मैडम मेरी बास सुनिये मैडम मेरी बास सुनिये मैडम प्लीज सर प्लीज जमोगरिफिक डिवीडन को आपने बरबात कर दिया चीन ने जो घल्ती की ओ भारत को नहीं करनी चाहि पास देश की 41% डॉलत है यह जूट है देश की 45% डॉलत पांच पिसके लोगों के पास है यह भी जूट है मैं आपसे पॉपिलेशन पर सवाल कर रही हूँ आप इसको बार-बार नौकरी पर और अब ले आ रहे हैं कि अमीरों के पास इस देश में जादा संपती है मेरे सवाल का एक सिंपल सा जवाब दीजे सर या फिर शाफिकुर रह्मान बर्क साब जो कि इस देश की संसद में बैठते हैं वो कह देते हैं अल्ला की देन है इस तरह के शब्दों का इस तो इस्समाल किया जाता है मैं आप से क्या पूछ रहे हैं उसको समझे क्या हर समुद कि मिलन शर्मा की रिपोर्ट देख लीजिए नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे रिपोर्ट पड़ लिजिए इस देटा दिखा रहे हैं इस आपके बगल में डेटा चल रहा है सर अरे मैडम सुन तो लीजिए सुन तो मेरी बात तो सुन तो लीजिए बगैर खानून बनाएं टी एफार रेट भारत का गिर रहा है इसलिए तो मोडी सरकार ने सुप्रियम कोट में जाकर का था कि टू चाइड लाम की जरूरत नहीं है क्यों का था सुप्रियम कोट में क्यों का था हेल्फ बिनिस्टर ने इसको अब च्ऱएगा इसे हर अजबाओ पड़ेगा के बेटा पैदा करो किटना प्रेए क्या हो का गालूँ आपको सका नतीजा अभी सेक्स सेक्सरेट रेशियो कितना गिरा वाई देख लीजिए हाई बगहर खानून के हमारा पॉपलेशन टीओफ़र रेट गिर रहा है डिक्लाइन हो रहा है 2030 तक भारत का पॉपलेशन स्टेबलाईस हो जाएगा 2026 तक यूपी का पॉपलेशन स्टेबलाईस हो जाएगा अच्छा मैम आखरी बात आपके सवाल का जो पांच पर्देसों में जो हमारा टी अफारेट नहीं गिरा उसमें मैडम उसमें शामिल है मनीपूर मिगाले आप बताईए जारकंड इसमों मुसल्मानों का क्या रोल है चलिए मुसल्मान आबादी बढ़ा रहे हैं इसमों मुसल्मानों का क्या रोल बताईए आप मैं इस साल लगेंगे क्यों यह यह आप खौफ पैदा कर रहें देश में सर यह डेटा है पता नहीं आपकी नजर से कैसे बच गया वरना आप पूरी तयारी के साथ आते हैं इंडिया का करन्ट सेक्स रेशियो आपको पता है एक हजार बीस औरते हो गई है तो हजार एक से इस देश म सेंस्वाणों का सेक्स रेशियो बता यह चलिए और हिम्दु सेक्स रेशियो बता इचलिए इसमे कौन जिम्मे नजरी कहा है है कि हेंटी जरुरा अबीन ने की सब्सक्राइब करें अब तो इंडिया का सेक्स रेशियो ठीक है आप हजार हजार मर्द पे बात करें ना मुसल्मानों का सेक्स रेशियो 936 से 951 इंप्रूव हुआ है कि कौन करा है इंप्रूव मैं आपको बता रहा है दोर्मेंट का डेटा यह हमको खानून की जरूरत नहीं लग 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 लगए कि दो बच्चे वाला कानून क्यों ने ले कर आते हैं वो अगर लेकर आते हैं क्या सर भागियेगा ने मेरे सवाल से क्या हो वैसी साफ सपोर्ट करेंगे मैं सुनी आप आप मुझे मेरी बात मुकमल करने की जाज़त दिये तो मैं कहोगा कि कानून की जरुवत नहीं है खुछ सरकार ने कह दिया सुप्रीम कोड को खुछ सरकार ने दो एपरल प्राजय सवा में हेल्फ मिनिस्टर ने का अरे आप लिटरसी इंप्रूव करिए एंप करिये आठ साल में आपने क्या किया आठ साल में सिर्फ आपने मुसल्मानों को दुश्मन मना कर देश में पेश किया वह आपका सबसे बड़ा कारणा माएं बीजेपी सरकार का सदुदी नोवैसी साहब अध्यक्ष एया इमायाइंग पे बहुत बहुत धन्यवाद आपका हर सवाल का जवाब देने के लिए धन्यवाद साहब